लॉरेंस बिश्णोई का नाम सुनते ही एक खौफनाग छवी सामने आती है। बठिंडा जिले का यहाँ नामी गैंग्स्टर केवल अपराद ही नहीं, बलकि अपने राजनैतिक और सामाजिक प्रभाव के लिए भी जाना जाता है। यह कहानी उस दुनिया की है जो बिश्णोई ने बनाई और उसे अपने खूनपसीने से सीचा, एक छोटे से गाव बठिंडा में। एक गरीब परिवार में जन्मे लॉरेंस ने अपने जीवन की शुरुआत बहुत साधारन तरीके से की थी। उनके पिता खेती करते थे और मां घरेलू कामकाज में व्यस्त रहती थी। लेकिन लॉरेंस का दिल हमेशा बड़ी दुनिया की और आकरशित था। वह अपने गाव के छोटे से दाइरे में बंधे रहना नहीं चाहता था। लॉरेंस ने अपनी किशोरावस्था में ही अपराध की दुनिया में कदम रखा। शुरू में उसने छोटी मोटी चोरियां और स्थानिय गुंडागर्दी से शुरुवात की लेकिन उसकी प्रतिभा और हौसले ने उसे जल्द ही बड़े अपराधों की ओर मोड दिया। उसकी महत्वा कांक्षाएं इतनी बड़ी थी कि उसने अपने छोटे से गैंग को एक मजबूत संगठन में बदल दिया। गैंग के सदस्यों ने विभिन प्रकार की आपराधिक गतिविधियों में लिप्त रहना शुरू किया फिरौती की मांग। लॉरंस ने अपनी कठोड़ता और रणनीती से कई पुलीस अफसरों और राजनेताओं को अपने खिलाफ होने से रोक लिया। उसकी योजना और कार्य शैली ने उसे एक खतरनाक गैंग्स्टर के रूप में स्थापित किया। एक दिन बठिन्डा के एक प्रमुख नेता की हत्या ने पूरे पंजाब को हिला दिया। यहां हत्या लॉरेंस बिश्णोई के गैंग द्वारा की गई थी। और इस घटना ने उसकी छवी को और भी कुख्यात बना दिया। इसके बाद लॉरेंस ने कई महत्वपूर्ण लोगों को धमकाना और उनके साथ व्यापारिक लेंदेन को अपने गैंग के नियंत्रण में करना शुरू कर दिया। पुलिस और सुरक्षा एजंसियों ने लॉरेंस को पकड़ने के लिए कई प्रयास किये। लेकिन उसकी चतुराई और अपनी गैंग के सहयोग से वह हमेशा बच निकलता। इसके बावजूर उसने कभी अपनी जडों को नहीं छोड़ा और अपने गाव और परिवार को भी अपने प्रभाव से जोड़ कर रखा। उसकी दहशत और प्रभाव ने उसके कई विरोधियों को भी चुप रहने पर मजबूर कर दिया।